हेलो फ्रेंड्स, मैं सीमा मलकानिया, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ ये वाला design शेयर कर रही हूँ। ये सीपी जैसा बनता है, शेल जो होती है जैसे शंख जैसे, और ये बहुत सुंदर बनता है और ये बहुत ही इजी है बनाना। ये फ्रेंड्स चार फंदों का ये design है और छः सिलाइयों का design है। तो आइए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। फ्रेंड्स, इसको शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने ये थोड़ा सा बना के रखा है इसमें। तो सबसे पहले मैं ये पहला फंदा जो है इसको मैं ऐसे उतार रही हूँ। आप इसको बना भी सकते हैं अगर आपने इसको बनाना है। और उसके बाद धागा जो है अपनी तरफ करके, अंदर की तरफ करके हम तीन फंदे इसमें उल्टे बनाएंगे। ये तीन फंदे हमने इसमें उल्टे बनाने हैं। एक बना लिया, ये दूसरा और ये तीसरा। ये तीन फंदे हमने उल्टे बना लिए। अब उसके बाद धागा पीछे करेंगे और ये चौथा फंदा जो है इसको हमने सीधा बनाना है। तो इसको हमने सीधा बना लिया। अब आगे फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे हमने इसमें उल्टे बनाने हैं। तीन फंदे हमने ये उल्टे बना लिए। फिर से धागा हम पीछे करेंगे और ये एक फंदा हमने यहाँ पे सीधा बना लिया। इसी तरह से आगे भी हम करते जाएंगे। तीन फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। तीन फंदे हमने ये उल्टे बना लिए। धागा पीछे करेंगे और एक फंदा हमने सीधा बना लिया। सेम आगे भी इसी तरीके से हम ऐसे ही हम अपनी ये सारी सिलाई जो है वो कंप्लीट करेंगे। तीन फंदे उल्टे और ये एक फंदा सीधा। इसी तरह से फ्रेंड्स हमने ये सारी सिलाई जो है कंप्लीट करनी है। अब फ्रेंड्स हमने वो सिलाई जो सीधी सिलाई है वो हमने कंप्लीट कर ली है। अब हम इसकी उल्टी सिलाई पे आ जाते हैं। तो उल्टी सिलाई में हमने क्या करना है, जो फंदे सीधे हैं वो सीधे, जो उल्टे हैं वो उल्टे। तो इस तरीके से अब हमने यहाँ पे ये एक फंदा मेरा यहाँ पे उतारा है मैंने, एक फंदा लास्ट में ये सीधा है। उसके बाद ये एक फंदा जो आ, सीधी साइड सीधा था, यहाँ पे ये उल्टा फंदा है, तो इसको मैंने उल्टा बना लिया। उसके बाद धागा पीछे करेंगे और यहाँ पे तीन फंदे हमारे सीधे आते हैं, क्योंकि आ, सीधी साइड पे ये फंदे हमारे तीन उल्टे थे। अब फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और ये एक फंदा जो है हमारा उल्टा है, तो उसको मैंने उल्टा बना लिया। फिर धागा पिछली साइड करके तीन फंदे हमने सीधे बना लिए। सेम इसी तरीके से हमने ये सारी सिलाई जो है कंप्लीट करनी है। ये एक फंदा उल्टा है और तीन फंदे हमारे इसमें सीधे हैं।
तीन फंदे सीधे हो गए, एक फंदा उल्टा हो गया। इसी तरीके से फ्रेंड्स ये सारी सिलाई जो है कंप्लीट करनी। अब फ्रेंड्स हमने उल्टी सिलाई भी इसकी कंप्लीट कर ली है। अब हम आ जाते हैं इसकी सीधी सिलाई पे। तो सीधी सिलाई पे फिर से हमने वही करना है, ये एक फंदा हम उतारेंगे जो मैं पहला फंदा इसमें उतार रही थी, और उसके बाद ये तीन फंदे हमारे उल्टे हैं तो इनको हमने उल्टा बनाना है। तीन फंदे हमने उल्टे बना लिए। अब ये एक फंदा हमारा यहाँ पे ये सीधा है, आप ये देख पा रहे होंगे एक फंदा हमारा ये सीधा है, इसको हमने ऐसे सीधा बनाना है, इस फंदे को हमने सीधे बनाना है। ये इसी तरीके से फ्रेंड्स हमने यहाँ पे पांच सिलाइयाँ कंप्लीट करनी है। ये देखिए हमारा ये एक, दो और ये तीन, तीन हो गए और एक ये चार हो गई। इसके बाद एक उल्टी सिलाई करके फिर इसकी अगली सिलाई पे design डलेगा। अब ये तीन फंदे उल्टे हैं तो इनको हमने उल्टा बनाना है। फिर से एक फंदा सीधा है, सीधा बना लिया, ये आगे धागा करके तीन फंदे हमने उल्टे बना लिए। सेम इसी तरीके से ये सिलाई भी कंप्लीट करेंगे हम। फ्रेंड्स अब फिर से इसकी उल्टी सिलाई पे आ जाते हैं। सीधी सिलाई जो है इसकी वो कंप्लीट हो चुकी है। अब फिर हम वही जो फंदे उल्टे हैं उनको उल्टा बनाएंगे, जो फंदे सीधे हैं उनको सीधा बनाएंगे। ये फंदा यहाँ पे उल्टा है, एक फंदा और तीन फंदे उल्टी सिलाई में सीधे हैं, उनको हमने सीधा बनाना है। तो ये सिलाई भी हम इसी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स हमारी अब ये पांच सिलाइयाँ जो है यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी हैं। ये देखिए आपको मैं ये दिखा रही हूँ, जो हमारे ये design है, जो हमारा सीधा फंदा है, इसमें आप देख सकते हैं कि ये एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, ये जब पाँच हो जाएंगी तब हम इसमें जो है design स्टार्ट करेंगे। तो अब हम इसमें design जो है वो शुरू करते हैं। ये एक फंदा हमने उतार लिया और ये तीन फंदे हमने उल्टे बुन लिए, धागा आगे करके तीन फंदे हमने उल्टे बुन लिए। अब यहाँ पे धागा हम पीछे करेंगे और हमने क्या करना है कि ये जो ये जो आप देख पा रहे हैं इसके यहाँ से हम इस तरीके से सिलाई डाल के पीछे से इस तरीके से बनाएंगे और ऐसे, तो ये एक हो गया। फिर नेक्स्ट नेक्स्ट जो ये छोटा सा होल है इसमें फिर से सिलाई हम डालेंगे और ये एक बार और इसमें से धागा निकालेंगे तो दो हो गए। फिर हम एक बार और इस अगले वाले से जो अगली सिलाई है उसमें से हम आ, सिलाई डाल के एक फंदा इसमें से और निकालेंगे, तीन हो गए। अब ये नेक्स्ट एक और है यहाँ पे, इसमें से हम ये एक बार और सिलाई डाल के एक फंदा और बनाएंगे, चार हो गए। और एक हमारा ये सिलाई पे है तो एक फंदा हम यहाँ पे इससे बुन लेंगे इस तरीके से। तो ये हमारे हो गए यहाँ पे पांच फंदे। अब ये हमारा आप देखिए ये पांच हो गए यहाँ पे, इस तरीके से हमने ये बनाना है। अब आगे हम धागा आगे करेंगे और तीन फंदे हमारे उल्टे हैं, इनको हमने उल्टा ही बनाना है।
अब फिर से धागा हम पीछे करेंगे और ये इसी तरीके से हम अगले सीधा फंदा जो हमने बनाया था उसकी पहली सिलाई से लेके जहाँ पहली सिलाई है इसकी वहाँ से इसी तरीके से हम ये सिलाई डाल के ऐसे फंदे बनाना शुरू कर देंगे। एक, ये फिर से ये दो हो गए, ये तीन हो गए, ये चार हो गए और ये पाँच हो गए, ये पाँच फिर से हो गए। अब फिर से हम धागा आगे करेंगे और आगे तीन फंदे उल्टे बना लेंगे। आगे तीन फंदे उल्टे बना लिए, फिर से धागा पीछे करेंगे, सेम वही प्रोसेस दोबारा करेंगे। इसमें से फिर सिलाई हम यहाँ पे डालेंगे सीधे फंदे में से नीचे से, और एक, ये दो, ये तीन और ये चार और ये पाँच। यहाँ पे हमारा ये फिर से पाँच हो गया। फ्रेंड्स इसी तरह से हमने जो हमारे आगे ये सीधे फंदे हैं, जितने भी हमारे ये सीधे फंदे की जो चेन बनी है, ये चेन से हमने इसमें पांच फंदे बनाने हैं सेम उसी तरीके से। तो हमारे ऐसे शेल जो है ये बनते बनते जाएंगे। तो मैं आगे भी इसी तरीके से बना लेती हूँ, फिर उल्टी सिलाई पे आपसे फिर से मिलती हूँ। तो फ्रेंड्स ये ये सिलाई जो है हमारी सीधी सिलाई जो है हमारी कंप्लीट हो गई। अब हम इसकी आ जाते हैं उल्टी सिलाई पे। तो उल्टी सिलाई पे हमने यहाँ पे क्या करना है कि ये हमारा पहला फंदा जो है ये मैंने उतार लिया यहाँ पे, और उसके बाद हमने फ्रेंड्स ये जो हमने यहाँ पे पांच फंदे बनाए थे उन फंदों का हमने यहाँ पे ये धागा अपनी तरफ रखेंगे और एक फंदा बनाना है पांच फंदों का हमने। ये देखिए इस तरीके से हमने ये हमारे पांच फंदे हैं, इनका हमने एक फंदा बनाना है। जो हमारा सीधा एक फंदा था वो यहाँ पे पांच का एक फंदा यहाँ पे ये हो गया। सीधी साइड जो सीधा फंदा था वो उल्टी साइड उल्टा फंदा था वो एक हो गया। ये देखिए पांच फंदों का एक हो गया। और नेक्स्ट अगले जो तीन सीधे फंदे हैं उनको हमने सीधा बुनना है धागा पीछे पीछे करके, और फिर से हम धागा अपनी तरफ करेंगे और वही ये पांच फंदों का हमने एक बनाना है। यहाँ पे फ्रेंड्स आप फंदे गिन के लीजिएगा क्योंकि अगले तीन सीधे फंदे हैं वो भी सेम ही दिखते हैं। तो ये यहाँ पे ये पांच फंदे हमने लिए, इनको हमने एक बना देना है। यहाँ पे पांच का हमने एक कर दिया। ये इस तरीके से अगले तीन सीधे हैं उनको आप सीधे बना लीजिए। ये इस तरीके से ये तीन फंदे सीधे बना लिए। अब आगे फिर से वही हमने पांच का एक कर देना है। बस इसी तरीके से हमने ये सिलाई जो है ये भी कंप्लीट करनी है।
ये फ्रेंड्स अब ये देखिए पहली सिलाई हमारी ऐसे कंप्लीट हो गई। अब हम उल्टी सिलाई पे आ जाते हैं। सेम वही प्रोसेस है, जो सीधे हैं वो सीधे हैं, जो उल्टे फंदे हैं वो उल्टे फंदे हैं। तो मैं इसको भी अपनी इस सिलाई को भी कंप्लीट कर लेती हूँ। ये है दूसरी सिलाई हमारी, ये सेम ये उल्टे हैं, तीन फंदे, एक फंदा सीधा है, फिर तीन फंदे उल्टे हैं। बस इसी तरीके से हम इसको भी। अभी फ्रेंड्स ये है देखिए हमारी दो सिलाई जो है वो कंप्लीट हो गई। अब हम तीसरी सिलाई पे आ जाते हैं। तो सेम वही यहाँ पे दो फंदे मेरे ये सीधे हैं, उल्टे हैं और ये एक सीधा है। इसी तरह से हमने पांच सिलाइयाँ कंप्लीट करनी है। ये दो हो चुकी हैं, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये दो सिलाइयाँ यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी हैं। तो इसी तरह से मैं पांच बना लेती हूँ। जब यहाँ पे पांच हो जाएंगे फिर मैं आपको एक बार ये design आपके साथ फिर से शेयर करती हूँ। फ्रेंड्स अब ये देखिए पांच सिलाइयाँ हमारी जो हैं वो अब फिर से कंप्लीट हो चुकी हैं। आप इनको ऐसे गिन लीजिएगा, जो हमारे ये सीधा फंदा है इसको आप फिर से गिन लीजिएगा इस तरीके से, जैसे एक दो तीन और ये चार और एक ये फंदा पाँच। इस तरीके से जब ये पांच हो जाएंगी फिर हमने ये शेल बनाना है इस पर। तो फिर से मैं एक बार आपको बना के दिखा देती हूँ। ये दो फंदे हमारे हमने ऐसे सीधे बना लिए और धागा हम पीछे करेंगे और जो हमारा सीधा फंदा है उसके पहली सिलाई से इस तरीके से हम पिछली साइड को आ, सिलाई डाल के यहाँ से एक फंदा निकालेंगे, एक, फिर से अगले वाले पे डालेंगे दो, फिर अगली तीसरी सिलाई पे डालेंगे ये तीन, फिर हम ये चौथी सिलाई पे डालेंगे चार और एक ये पाँच। इस तरीके से हमने ये पांच बना लेने। ये हमने पांच फंदे यहाँ पे बना लिए। अब अगले हमारे तीन फंदे जो हैं वो उल्टे हैं, इनको हम उल्टा ले लेंगे। इसी तरीके से हमने इनको उल्टा बना लेना है। अब फिर से हम धागा पीछे करेंगे और वही सेम प्रोसेस, इसमें पहली सिलाई में से सिलाई पीछे को डाल के फंदा इस तरीके से निकालेंगे, फिर दूसरी सिलाई में ऐसे डालेंगे, फिर एक फंदा और ऐसे बना लेंगे, फिर तीसरी सिलाई में ऐसे डालेंगे और एक फंदा और बना लेंगे, तीन हो जाएंगे। फिर चौथी सिलाई में ऐसे डालेंगे, ये चार फंदे हो गए और ये पांच में जो सिलाई पे चढ़ा हुआ फंदा है उससे ये हमारे फिर से पांच फंदे बन गए। बस इसी तरीके से फ्रेंड्स हमने ये सारी सिलाई जो है वो कंप्लीट करनी है और ये बहुत ही खूबसूरत लगता है design हमारा बनाया हुआ। किसी भी स्वेटर पे, कार्डिगन पे, जेंट्स स्वेटर पे या बच्चों के स्वेटर पे, किसी पे भी आप इसको डाल सकते हैं और किसी भी कलर में डाल सकते हैं, सब में ये बहुत ही खिलता है। तो अभी आगे मैं ये सिलाई कंप्लीट करके एक बार आप आपके साथ उल्टी सिलाई भी शेयर कर लेती हूँ।
फ्रेंड्स ये सीधी सिलाई हमारी ऐसे कंप्लीट हो गई है design की। तो अब हम इसकी उल्टी सिलाई पे आ जाते हैं। उल्टी सिलाई पे हमने क्या करना है, ये तीन फंदे हमारे पास यहाँ पे सीधे हैं, इनको हम सीधा बनाएंगे। यहाँ पे ये तीन फंदे सीधे हैं, धागा पीछे रखेंगे, ये तीन फंदे सीधे हो गए। उसके बाद धागा अपनी तरफ करेंगे और जो फंदे हमने यहाँ पे जो फंदे पांच फंदे बनाए थे, एक से हमने ये पांच बनाए थे, इनका हम एक बना लेंगे। इनको यहाँ पे घटा देंगे और इनका एक फंदा बना के अगले तीन सीधे फंदे बनाएंगे। धागा पीछे कर लेंगे और इनको सीधा बना लेंगे इसी तरीके से। बस यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि आप पांच की जगह छः फंदे ना ले लें, तो आपका फंदा जो है वो इसमें काउंटिंग में कम हो जाएगा। यहाँ पे गिन के फंदे जो हैं वो घटाइएगा। ये मैंने फिर से पांच ले लिए और इनको इस तरीके से घटा दिया। फिर धागा पीछे करके तीन फंदे हमने सीधे बना लेने हैं। ये तीन फंदे सीधे बना लिए, फिर धागा अपनी तरफ करके वही पांच फंदों का एक बना दिया। ये इसी तरीके से फ्रेंड्स हमारा ये design जो है वो क्लोज हो जाता है। बस ये तो फ्रेंड्स हमारा देखिए design यहाँ पे ऐसे कंप्लीट हो गया है। और नेक्स्ट design जो है हमने इसके बीच में से स्टार्ट करना है। ये पहले तीन फंदे जो हैं हैं हमने ये एक वैसे उतारना है और अगले तीन तीन फंदे हमने उल्टे बनाने हैं, फिर एक सीधा बनाना है। इसी तरीके से हमने इसको दोबारा स्टार्ट करना है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ जल्द ही। Thank you.